अस्सलाम अलेकुम दोस्तों हम सीख रहे हैं इंग्लिश, इंग्लिश, स्पैनिश, बैसिक्स और उसमें लेसन नमबर है आज 4 तो आप भी मेरे साथ साथ प्रेक्टिस कीजिए था कि आपको भी सीखने में असानी रहे चले अपने लेसन की तरफ चलते, टेप दा मैचिंग प्यार्स, प्यार मैच करते, अपिल मतलब होता है उर्दू में सेब, सेब को इस्पैनिश में क्या बोलेंगे? मनसाना ही, ही मतलब होता है उर्दू में वो, तो इस्पैनिश में क्या होगा? एल गल गल मतलब उड़ु में होता है लड़की तो स्पैनिश में क्या होगा? नीनिया शी शी मतलब होता है उड़ु में वो तो स्पैनिश में क्या होगा? ऐजा आयम मतलब होता है में हूं उर्दु में क्या होता है । में हूं तू स्पैनिश में क्या होगा सование ए जो हमने सुना उसको करना है हमें इसे बेतरती भी हुए न भी है दूबारा सुनते हम क्या है क्वान कोमे मंसानास क्वान नाम होता है जैसे जोन नाम होता है ना इंगलीश मैं तो इसको इंगलीश में किस तरह से बोलेंगे क्वान eats apples ठीक है? दोबारा सुन लेते हैं Juan come mansanas Juan come mansanas Juan safe खाता है पुर एंग्लिश में किस तरह बोलेंगे? Juan eats apples तू एरेस उन ओम्ब्रे translate this sentence Spanish में है तू एरेस उन ओम्रे ये हॉम्रे की आवाज नहीं निकलेगी हॉम्रे बोला जाएगा हॉम्रे तू एरेस उन ओम्रे तू एक आदमी हो और दूमें इस तरह बोलेंगे या इस तरह बोलेंगे आप एक आदमी हैं तू इंग्लिश में किस तरह बोलेंगे You are a man किस तरह बोलेंगे इंग्लिश में You are a man You are a man आप एक आदमी हैं और Spanish में किस तरह बोले जाएगा तू एरेस उन होंप्रे। दूबारा सुनते हैं। तू एरेस उन होंप्रे। यह कोमे मंसानास। इसको पहले तर्थीप से लिखते हैं। अपसिलों में सुनते हमने ठीक लिखा है। एल कोमे मनसानाज इसका मतलब होता है उर्दु में वो सेब खाता है मनसाना एक सेब हो गया मनसानाज प्लूरल हो गया तो इसको इंग्लिश में किस तरह से बोलेंगे हम? He eats apples वो सेब खाता है नीचे देखें नीचे लिखा है ट्रांसलेट इस सेंटेंस इस जुम्ले का तरजुमा करें इसको इस पैनिश में किस तरह से बोला जाएगा? एको बोला जाएगा एल इसको बोला जाएगा एस उन आ को बोला जाएगा उन उम्रे को बोला जाएगा में को बोला जाएगा उम्रे एल एस उन ओम्रे वो एक आदमी है ठीके आगे बढ़ते हैं इसको मैं तर्टीब से लिखना है दुबारा सुनते हैं क्या बोला एल एस उन ओम्रे एल एस उन ओम्रे दुबारा सुनते हम एल एस उन ओम्रे वो एक आदमी है उर्दु में इस तरह में बोले जाएगा इंग्लिश में किस तरह में बोलेंगे से इस आ मैं शी जा वुमेन वो एक ओरत है शी इस आ वुमेन इस कोड़ु में किस तरह से बोले जाएगा वो एक ओरत है और इस पैश में किस तरह से बोलेंगे शी को इया अभी जे जाएगा किस को इस को इस आ को उना वुमेन को मुहर को इया है इस उना वुहर है वो एक ओरत है शी इस आ वुमेन आगे बढ़ते पहले इसको तर्दीप से लिखते तू एरेस उना नीनिया इसका मतलब होता है तुम्हें एक लड़की हो या आप एक लड़की है उसको सिलों में सुनते हैं पहले तू एरेस उना नीनिया तू एरेस उना नीनिया आप एक लड़की है इसको एंग्लिश में किस तरह बोलेंगे यू आर आ गल आगे बढ़ते Translate this sentence खुआन इट्स एपिल्स उर्दू में इस तरह होगा खुआन को में मनसानास आगे बढ़ते हैं पहले इसको तर्टीब से लिखते हैं वो एक लड़की है उर्दू में इस तरह में बोलेंगे और इंग्लिश में किस तरह में बोलेंगे वो एक लड़की है सिलो में सुनते हैं एया इस उना निया ठीक है आगे बढ़ते हैं यू आरा गर्ल अब इसको हमें लिखना है खुद लिखना है यू आरा गर्ल आप एक लड़की हो अभी हमने लिखाता ना पीछे यू आरा गर्ल इसका मतलब क्या हुआ अगर्दू में आप एक लड़की हो तो हम इसको Spanish में किस तरह लिखेंगे? You को क्या बोलते? तू तू आर को क्या बोलेंगे? Eres आपको क्या बोलेंगे? Una गल को क्या बोलेंगे? Nina तू Eres, Una, Nina तू एक लड़की हो या आप एक लड़की हो क्या आगे बढ़ते? शीजा गल वो एक लड़की है उर्दू में इसी तरह बोले जाएगा ना शीजा गल उर्दू में बोलेंगे वो एक लड़की है और इस्पैनिश में किस तरह बोलेंगे? याएज उना नीनिया तो दोस्तों ये तो था इस इंग्लिश व इस्पैनिश बैसिक्स लेसन नमबर फॉर अपरे लेसन में पिर मिलेंगे तब तक के लिए अल्हाफिस यह पुँर में पिर स्वेपश। अपलिश कर लेंगे झाल ऑपरे ए्प्वाफिस उना इस भी एंस्पैनिश पुश्पश्ब़फश्पश्पश्श्पश्पड़च्श्वच्टबग्पश्बपबवस्टबबवस्टबबदब़ब्गione पया झाल